Hey guys, welcome back. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रिकर्सिव फंक्शन के बारे में। रिकर्सिव फंक्शन python में क्या होता है? अगर फंक्शन, कोई भी फंक्शन अपने आप को ही कॉल करे तो उसे हम बोलते हैं रिकर्सिव फंक्शन। इसका मतलब अगर हम एक फंक्शन डिफाइन किए और वो फंक्शन अपने ही आप को कॉल कर रहा है तो उसे हम रिकर्सिव फंक्शन बोलते हैं। रिकर्सिव फंक्शन बिगनर फ्रेंडली नहीं होता, इसमें हमें बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करनी होती है तब जाके हमें रिकर्सिव फंक्शन यूज़ करना आता है। और मैं एक बात बताऊं, अगर आपको ये रिकर्सिव फंक्शन समझ नहीं आता है तो भी कोई बात नहीं, हम जो काम रिकर्सिव फंक्शन को यूज़ करके कर सकते हैं वो काम हम नॉर्मली ही कर सकते हैं, नॉर्मली फॉर लूप को लगा के कर सकते हैं। और मैं खुद ही पर्सनली रिकर्सिव फंक्शन को बहुत कम यूज़ करता हूँ। जब मैंने लास्ट टाइम रिकर्सिव फंक्शन को यूज़ किया था तो मुझे उस प्रोजेक्ट में बार बार ब्राउज़र से इंटरेक्ट करना होता था और गलती से मेरा रिकर्सिव फंक्शन चल गया और मेरा सिस्टम क्रैश हो चुका था उस समय। लेकिन उस समय मैं यूज़ कर रहा था जावा और अब मैं यूज़ कर रहा हूँ python, और python में रिकर्सिव फंक्शन थोड़ा सेफ है। python में एक लिमिट सेट की हुई है कि रिकर्सिव फंक्शन इतने ही बार चल सकता है। तो अब आप सोच रहे होंगे कि रिकर्सिव फंक्शन होता ही क्या है, तो मैं अब आपको एक एग्जांपल लेके बताता हूँ। मैं एक फंक्शन बनाता हूँ डिफाइन, और उस फंक्शन का नाम रखता हूँ नेम। नेम फंक्शन कुछ भी नहीं लेगा और वो सिर्फ और सिर्फ प्रिंट करवाएगा हर्ष, हर्ष प्रिंट करवाएगा। और उसके बाद अगर मैं एक रिकर्सिव फंक्शन बनाऊं तो उसके लिए हमें फंक्शन के अंदर ही एक फंक्शन को कॉल करते हैं, हम इसी फंक्शन को कॉल करते हैं तो हमारा ये रिकर्सिव फंक्शन हो गया। अब मैं इस फंक्शन को कॉल बस करता हूँ नेम। अब मैं सेव करके अगर मैं इसे रन करूँ तो आप गेस कीजिए इसका आउटपुट क्या होगा। इसका आउटपुट क्या होगा आप गेस कीजिए, मैं आउटपुट दिखाता हूँ आपको। तो ये देखिए हमारा हर्ष प्रिंट होते ही जा रहा है, होते ही जा रहा है, होते ही जा रहा है, होते ही जा रहा है। और ये बाकी सारे लैंग्वेज में ये अनलिमिटेड टाइम चलेगा, लेकिन इस python में इसका एक लिमिट सेट किया हुआ है, ये 992 बार ही चलेगा। इसके ज़्यादा बार रिकर्सिव फंक्शन python में काम नहीं करेगा बाय डिफ़ॉल्ट। पर अगर हम चाहें तो हम इसे भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन मैं इस लेक्चर में उतने डीप में नहीं जाऊंगा क्योंकि उसमें हमें मॉड्यूल्स और मॉड्यूल्स के अंदर का काम करना होगा। तो ये तो हो गई रिकर्सिव फंक्शन। अब हम एक रिकर्सिव फंक्शन का एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल होगा, हम फैक्टोरियल का फंक्शन पहले भी एक बार बना चुके हैं फॉर लूप को यूज़ करके, हम उसी को वापस से बनाते हैं। तो सबसे पहले मैं बताता हूँ फैक्टोरियल होता क्या है। फैक्टोरियल अगर हमें 5 का निकालना है तो 5 into four into three into two into one करना पड़ेगा। तो हम इसके लिए एक फंक्शन बनाते हैं डिफाइन फैक्ट नाम के फंक्शन में एक नम पास करते हैं, और अब हम इसमें एक वेरिएबल बनाते हैं फैक्ट, नाम का, और फैक्ट नाम के वेरिएबल में हम पास करते हैं वन। अभी हम इनिशियली वन पास कर रहे हैं। वन इसलिए पास कर रहे हैं क्योंकि यही जो हमारा फैक्टोरियल बनेगा, हम जैसे जैसे मल्टीप्लिकेशन होगा वैसे वैसे हम फैक्ट नाम के वेरिएबल में स्टोर करवाते जाएंगे। अब हम इसमें फॉर लूप लगाते हैं, for I in range. I hope आपको इसका कॉन्सेप्ट पता होगा, आ, हमने पहले सॉल्व किया इसको। अब हमें रेंज में कितना रेंज चाहिए, हमें रेंज में चाहिए वन से वन से लेके num plus one, num plus one तक का रेंज चाहिए। अब हम क्या करेंगे, हम fact is equal to fact into I, हम अगर ये किए और हम यहाँ रिटर्न करवाए फैक्ट, और हम यहाँ पे कॉल करते हैं फैक्ट फंक्शन को, और हम इसमें वैल्यू पास करते हैं फाइव, तो फाइव का फैक्टोरियल होता है वन ट्वेंटी, हमें मालूम है। हम इसे सेव करके अगर रन किए तो अभी हमारे पास कोई आउटपुट नहीं आया क्योंकि हम यहाँ पे प्रिंट नहीं करवाए हैं। अब मैं इसे सेव करके रन किया अगर, तो यहाँ पे देखिए हमारे पास वन ट्वेंटी आंसर आ चुका है। तो अब हम इसी फंक्शन को बिना फॉर लूप को यूज़ किए सिर्फ और सिर्फ रिकर्सिव फंक्शन को यूज़ किए बनाते हैं। रिकर्सिव फंक्शन को यूज़ किए कैसे बनाएंगे, तो सबसे पहले मैं इस फंक्शन का कॉन्सेप्ट बताता हूँ आपको। इस फंक्शन में सबसे पहले ये फंक्शन डिफाइन हुआ है। डिफाइन होने के बाद ये फैक्ट नाम के वेरिएबल में हमें वन असाइन कर दिए। वन असाइन करने के बाद यहाँ पे आई का वैल्यू क्या होगा, आई का वैल्यू वन से लेके मान के चलिए सिक्स तक होगा। अगर हम यहाँ पे नम में पास किए फाइव तो हमारा आई का रेंज होगा वन टू सिक्स। अगर यहाँ पे हम पास किए सिक्स तो आई का वैल्यू होगा वन से सेवन, और अगर हम यहाँ पे पास किए एट तो हमारे यहाँ पे वैल्यू होगा वन से लेके नाइन तक का। ओके, आई होप आपको इतना क्लियर होगा। उसके बाद हम क्या किए, हमारा सबसे पहले आई का वैल्यू होगा वन, तो हमें फैक्ट नाम के वेरिएबल में fact is equal to fact into one किया, तो इसका वैल्यू आ गया हमारा one into one is equal to one. और उसके बाद हम फिर से लूप चलाए, फिर लूप में आई का वैल्यू हो गया टू और हम fact is equal to fact into two किए, मतलब वन इंटू टू किए, तो हमारा आंसर आया टू। उसके बाद फिर से हमारा लूप चला और इस समय आई का वैल्यू हो गया थ्री और हमारा फैक्ट का वैल्यू हुआ टू, तो टू इंटू थ्री किए तो हमारे पास सिक्स आया। और ऐसे सिक्स इंटू फोर करेंगे तो ट्वेंटी फोर आ जाएगा। उसके बाद ट्वेंटी फोर इंटू फाइव करेंगे तो हमारे पास वन ट्वेंटी आ जाएगा। तो हमारे पास ऐसे आउटपुट आ रहा था। तो अब हम इसी फंक्शन को रिकर्सिव फंक्शन को यूज़ करके बनाते हैं। तो हम उसके लिए भी एक फंक्शन बनाते हैं डिफाइन, और इस फंक्शन का नाम रखता हूँ फैक्ट वन।
और मैं इसमें भी नम पास करता हूँ। और अब हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे एक कंडीशन लगाना है। अगर हम यहाँ पे वन का भी फैक्टोरियल लगा रहे थे तो भी हमारे पास आंसर वन आ जाएगा, लेकिन हमें यहाँ पे अलग से फैक्टोरियल के लिए एक लॉजिक लगाना पड़ेगा। If num is equal equal to one, अगर नम वन के इक्वल हुआ तो हमें रिटर्न करवाना है नम, हमें सिंपली रिटर्न करवाना है नम। और अब, अब हम एल्स ब्लॉक में मेन कोड लिखेंगे जो हम यहाँ पे यूज़ कर रहे थे, लेकिन हम यहाँ पे फॉर लूप को यूज़ करके फैक्टोरियल का प्रोग्राम बनाए हैं, लेकिन हमें यहाँ पे रिकर्सिव फंक्शन को यूज़ करके बनाना है। तो हम उसके लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पे रिटर्न करवाते हैं नम इंटू फैक्ट वन और उसमें हम पैरामीटर डालते हैं नम, नम माइनस वन। ये हमारा फंक्शन रेडी है। अब आपको ये कोड समझ में नहीं आ रहा होगा, ये कोड काम कैसे कर रहा है ये आपको समझ नहीं आ रहा होगा। मैं इसे रन करता हूँ, उसके बाद मैं आपको समझाऊंगा ये कोड वर्क कैसे किया। तो मैं अभी फैक्ट वन नाम के फंक्शन को कॉल करता हूँ, फैक्ट वन, और उस फंक्शन में मैं डालता हूँ फाइव। अभी भी हमारे पास आउटपुट आना चाहिए वन ट्वेंटी। अब मैं इसे प्रिंट करवाता हूँ, प्रिंट। अब मैं इसे सेव करके अगर रन किया तो ये देखिए हमारे पास वन ट्वेंटी आंसर आ चुका है। वन ट्वेंटी आंसर क्यों आया है, अब मैं बताता हूँ ये कोडिंग काम कैसे की। सबसे पहले हमारे पास एक नंबर आया, नम में हम ले लेते हैं फाइव। अगर हम यहाँ पे फाइव लिए तो नम में हमारा फाइव चलेगा। अब if num is equal to one, num equal to one नहीं है तो ये वाला कंडीशन फॉल्स हो जाएगा और एल्स ब्लॉक चलेगा। और एल्स ब्लॉक में क्या होगा, हमारा रिटर्न हो जाएगा। रिटर्न में होगा num is equal to fact one और नम माइनस वन। इसका मतलब क्या होता है, नम है five is equal to num into num into fact one num minus one. इसका मतलब क्या हुआ, फैक्ट वन वापस से कॉल होगा, फैक्ट वन फंक्शन वापस से कॉल होगा और उसका वैल्यू होगा नम माइनस वन। अब इसका वैल्यू हो जाएगा फाइव से फोर हो जाएगा। और अब फिर से ये कंडीशन चलेगा और फिर से रिटर्न वैल्यू आएगा और नम का वैल्यू है फोर, तो यहाँ पे फोर इंटू हो जाएगा। और उसके बाद फिर से फैक्ट वन फंक्शन कॉल होगा और फैक्ट वन फंक्शन फिर से माइनस वन के इंक्रीमेंट से कॉल होगा। तो अब हमारे नम में आ जाएगा थ्री और अब फिर से ये इफ स्टेटमेंट फॉल्स हो जाएगा और इफ स्टेटमेंट फॉल्स होने के बाद एल्स स्टेटमेंट चलेगा और एल्स स्टेटमेंट में नम इंटू हो जाएगा, मतलब यहाँ पे इंटू हो जाएगा थ्री। उसके बाद फिर से ये कॉल होगा फंक्शन और उसके बाद यहाँ पे नम का वैल्यू हो जाएगा टू और यहाँ पे इंटू हो जाएगा टू। और उसके बाद लास्ट बार ये जब चलेगा तब हमारा नम का वैल्यू हो जाएगा वन। तो उसके बाद हमारा इफ स्टेटमेंट काम करेगा, इफ स्टेटमेंट का वैल्यू हो जाएगा ट्रू और उसके बाद रिटर्न हो जाएगा नम और उस समय तक नम में वैल्यू हो जाएगा five into four into three into two, इसका वैल्यू होता है वन ट्वेंटी।
तो आई होप आपको ये फंक्शन समझ में आया होगा। तो ये है रिकर्सिव फंक्शन। अगर आपको ये समझ में नहीं आया तो भी कोई लोड नहीं है, आप कोई भी टेंशन मत लीजिएगा, क्योंकि ये फंक्शन के बिना भी हम इतने आसानी से फंक्शन डिक्लेयर कर सकते हैं बिना रिकर्सिव फंक्शन यूज़ किए। और मैं पर्सनली रिकर्सिव फंक्शन को ज़्यादा यूज़ नहीं करता हूँ। तो thank you for watching this video and please like my video and subscribe to my channel for more quality content.